हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका studyhacks चैनल पे। जैसा कि आपको पता है कि अभी हमारी vocab की सीरीज चल रही है, जिसमें हम बात करते हैं vocab की एकदम बेसिक लेवल से। अगर जिन्हें कुछ नहीं भी आता होगा vocab में, वो भी बड़ी आसानी से vocab सीख सकते हैं, उन्हें vocab से प्यार हो सकता है। ठीक है, तो हम इसमें नया करते क्या हैं? आपने अगर देखा होगा तो आपको हर जगह Mnemonics टेक्निक्स तो आपने सुना ही होगा नाम, और उसके बारे में पढ़ा भी होगा। हम इसमें और नया क्या करते हैं, तो हम इसमें नया लाते हैं पिक्चर टेक्निक। ठीक है, और पिक्चर टेक्निक के साथ साथ कुछ vocab होते हैं जिसके Mnemonics के साथ साथ मैं कोई स्टोरी या इंसिडेंट आपको बताता हूँ ताकि चीज़ें आपको ज़्यादा समय तक, लंबे समय तक याद रहे। जब आप exam देने जाओ, जब आपको वो क्वेश्चन दिखेंगे तो आपको अचानक से स्ट्राइक करेगा कि सर ने ये पिक्चर दिखाया था, ये Mnemonics बताया था, ये इंसिडेंट बताया था, तो आप आसानी से उसके आंसर कर पाओगे। ठीक है, या फिर आप जब वर्ड को तोड़ना मैं सिखाता हूँ, तोड़ोगे तो आपको खुद ब खुद बहुत सारे ईडियम होते हैं जिनको अगर तोड़ लो, जिनके हिंदी मीनिंग पता हो, तो आप आसानी से उसको वर्ड में यूज कर सकते हो और उसके मतलब बता सकते हो। ठीक है, तो हमारी ये क्लास डेली होती है फाइव पी एम पे। अगर आप रेगुलर होंगे तो आपको पता होगा कि Monday to Friday English vocab की क्लास होती है और वीकेंड पे मैं आप जो डिमांड करते हो उस पर टॉपिक पे क्लासेस लाता हूँ। ठीक है, और इसमें हम सिर्फ vocab ही डिस्कस नहीं करते, उसके साथ vocab की प्रैक्टिस भी करते हैं। और किस क्वेश्चन से, तो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन से, ताकि रिलेटिव चीज आपकी प्रैक्टिस हो जाए। ठीक है, और इसमें हम एक और चीज नया करते हैं, आपके लिए सरप्राइज होता है कि मैं english grammar की इंपॉर्टेंट रूल्स लाता हूँ, जो कि बहुत ही बेनिफिशियल है। जब आप एरर detection के क्वेश्चन कर रहे हो, सेंटेंस इंप्रूवमेंट के क्वेश्चन कर रहे हो, तो वहां पे आपको बहुत हेल्पफुल होता है। ठीक है, तो ये आपका एक कंप्लीट क्लास है। ठीक है, और हमारी क्लास ज़्यादा लंबी नहीं होती है, अगर जैसे कि आप जुड़े होंगे पहले से तो पच्चीस से तीस मिनट के अंदर समाप्त हो जाती है। ठीक है, तो सक्सेसफुली हम लोगों ने ट्वेंटी नाइन क्लासेस कर ली है। यूँ कह सकते हो कि ट्वेंटी नाइन एपिसोड हो चुके हैं, आज हमारा थर्टीथ एपिसोड है। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं अपना क्लास बिना देरी के। चलिए, तो जैसा कि आपको पता है कि मैं हर क्लास के एंड में एक होमवर्क क्वेश्चन देता हूं जिसको आपको आंसर करने पड़ते हैं। ठीक है, और मैं उस क्वेश्चन को अगले वीडियो में जरूर इंक्लूड करता हूं ताकि मैं आपको चीजें अच्छी तरह से समझा पाऊँ। ठीक है, तो लास्ट क्लास के होमवर्क का आंसर किया कोमल यादव ने और स्वाति ने। ठीक है, दोनों ने सही से आंसर किया है। ठीक है, तो मैं आगे आपको ये चीज डिस्कस करूंगा फर्दर। ठीक है, तो बिना देरी के अपने क्लास को शुरू करते हैं और जानते हैं कि आज का पहला वर्ड कौन सा है, vocab में आज का पहला वर्ड कौन सा है। तो आज का जो पहला वर्ड है वो है सर्टेन। ठीक है, सर्टेन मतलब क्या होता है, निश्चित। ठीक है, जो जिसकी श्योरिटी हो, श्योर, डेफिनिट, एश्योर्ड, ये सब क्या है, इसके सिनोनिम्स है। ठीक है, सर्टेन वर्ड आपने बहुत बार पढ़ा होगा, बचपन से पढ़ते आ रहे हो, तो आपको ये चीजें आनी चाहिए। ये सब इजी इजी वर्ड है, अगर आपको ये भी नहीं आता तो आपके लिए बड़े दुख की बात है, आपको vocab पे बहुत मेहनत करनी पड़ेगी। ठीक है, तो ये सब इजी इजी वर्ड हैं। ठीक है, इसके Mnemonics नहीं भी बताऊंगा तो आपको चीजें क्लियर रहेंगी। ठीक है, इसके Antonyms की बात कर ले तो वो जगह अनसर्टेन, जो निश्चित ना हो, अनिश्चित, डाउटफुल जिस पर संदेह किया जाए। ठीक है, ये सब इसके क्या है, Antonyms है। ठीक है, अब इस फिगर को ले लेना रेफरेंस में, क्या पासा को पलटते हो तो क्या होता है, चांस सर्टेन है कि कोई एक चीज आएगी, ठीक है, हेड आएगी या टेल आएगी, लेकिन इम्पॉसिबल क्या लगता है कि अनसर्टेनिटी क्या है कि उसमें ना कोई भी साइड नहीं आएगा, अचानक से वो कोने पे खड़ा हो जाए, तो ये इम्पॉसिबल ही लगता है, ठीक है, टास्क। तो अगर आपने प्रोबेबिलिटी पढ़ी होगी तो वहाँ पे आप बड़े अच्छे से पढ़ लिए होगे जीरो और वन का वैल्यू मतलब क्या होता है, ठीक है। तो चलिए आगे बात करते हैं, आई होप आपको चीज़ें क्लियर हो गई होगी। तो नेक्स्ट वर्ड है सैफ, ठीक है। सैफ मतलब क्या होता है, झुंझलाना, क्रोध करना, ठीक है। इसके लिए मैं Mnemonics बनाता हूँ कि सैफ से आप लिख लो सेफ याद रख लो, ठीक है, आप याद रखने के लिए इसे लो, ठीक है, सिर्फ याद करने के लिए, ठीक है। Mnemonics बना लो कि सेफ अगर बेकार खाना बना दिया या बहुत तीखा खाना बना दिया तो क्या हो जाता, आप इरिटेट हो जाते हो, झुंझला जाते हो, क्रोध करने लगते हो, यार क्या खिला दिया, छी छी क्या खिला दिया, मेरे नाक से तो पानी बह रहा, इतना तीखा था, ठीक है। तो आप ऐसे याद रखना सैफ से सेफ को, ठीक है, सैफ से सेफ को, ठीक है। तो क्या होता है, सैफ मतलब झुंझलाना, क्रोध करना। अगर सेफ ने खराब खाना बना दिया तो क्या होता है, आप उस पर क्रोधित होते हो, झुंझला जाते हो। तो इसके सिनोनिम्स की बात कर लेते हो, इरिटेट, एनॉय, ठीक है, ये इसके क्या है सिनोनिम्स है। देख पा रहे हो इस लड़की को कि इसको क्या हो गया, जुकाम हो रखा है। तो जुकाम होने के बाद क्या होता है, आप झुंझला जाते हो, क्रोध में रहते हो, बड़ा टेंशन होता है, बार बार नाक अगर आपकी बह रही हो तो बहुत ही टेंशन में होता है आप, ठीक है। तो Antonyms की बात कर ले तो हो जाएगा सूद, प्लीज, डिलाइट, ठीक है। आपको पता है सूद का मतलब, मैंने प्रीवियस सारे क्लासेस में बहुत बार बता रखा है, ठीक है, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन डिस्कस किए थे वहां पे, ठीक है। शांत होना, ठीक है, सूद मतलब होता है शांत, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है चेंज। चेंज मतलब क्या होता है, परिवर्तन। ये वर्ड बहुत ही ईजी है, आपने बहुत बार पढ़ा होगा, इसका यूज भी देखा होगा। तो चेंज का सिनोनिम्स बात कर ले तो अल्टर, फ्लेक्सिबिलिटी, एडेप्टेबिलिटी, ये सब क्या है सिनोनिम्स, ठीक है। और आपको एक और चीज पढ़ाया था अल्टार, ये ओ डब्ल्यू एस में पढ़ाया था सबसे शुरू में ही, सेकेंड या थर्ड क्लास में मैंने आपको पढ़ाया था, ठीक है। ओ डब्ल्यू एस क्या होता है कि ये एक ऊंची जगह होती है जिस पे हम ऑफरिंग्स देते हैं गॉड को, ठीक है, उसी को बोलते हैं अल्टार। और अल्टर मतलब क्या होता है, परिवर्तन, चेंज, ठीक है। Antonyms इसकी हो जाएगी रिमेन, स्टे, सेमनेस, जैसा था वैसा है, जिसमें कोई परिवर्तन ना आए, ठीक है, वही हो गई इसके Antonyms. चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है कैओस। कैओस मतलब क्या होता है, अराजकता, ठीक है, disorder, mix up, mess, confusion, ये सब क्या है इसके सिनोनिम्स है, ठीक है। केओस भी मैंने आपको करवा रखा है, अगर आपने हमारी प्रीवियस क्लास की होगी तो आपको मैंने प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस में ये दो तीन बार करवा रखा है, ठीक है, केओस वगैरह ये सब मैंने करवा रखा है, ठीक है। तो केओस का क्या हो जाएगा, अराजकता, ठीक है। देख पा रहे होंगे कि क्या कर देता है, मेस कर देता है, कोई भी चीज को मिक्सअप कर देता है, डिसऑर्डर, एक जैसे ना हो। और आपको पता हो कि जब आपके यहाँ वायरिंग होती है तो आप जब बोर्ड खोल के देखो तो उसके अंदर तार ऐसे उलझे पड़े रहते हैं, ठीक है। तो वो क्या होता है, डिसऑर्डर में होते हैं, मिक्सअप हो जाती है, ठीक है, मेस बना हो रहता है।
अगर Antonyms की बात कर ले तो हो जाएगा ऑर्गेनाइज हार्मोनी, ठीक है, जो कि एकदम ऑर्गेनाइज वे में हो, ठीक है, जो मिक्सअप ना हो, ऑर्डर में हो, ठीक है, यही इसके Antonyms हो गए। चलिए आई होप आपको क्लियर हो गई होगी चीजें। तो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट जो वर्ड है वो है कैरेक्टर। कैरेक्टर मतलब क्या होता है? चरित्र, ठीक है, आप सभी का होगा चरित्र, ठीक है, इसको बोलते हैं ट्रेट, नेचर, टेम्परामेंट, ये सब क्या है, इसके सिनोनिम्स है, ठीक है। तो आपका क्या हो सकता है कैरेक्टर, कि आप क्रिएटिव हो सकते हो, ठीक है, पेशेंस आप में होगी, ऑनेस्ट हो सकते हो, हम्बल हो सकते हो, लॉयल हो सकते हो, तो ये सब क्या है आपके कैरेक्टर है, चरित्र बताता है कि आप कैसे इंसान हो, ठीक है। तो ये बहुत ईजी वर्ड है, आई होप आपको चीजें याद रहेगी। चलिए Antonyms की बात हो जाएगा कर ले तो वो हो जाएगा इल रेप्यूट, ठीक है, जिसकी रेपुटेशन इल हो, ठीक है, इल रेप्यूट बोल सकते हो, क्रुकडेनेस बोल सकते हो। क्रुकडेनेस मतलब क्या होता है? कुटिलता, ठीक है, जिसके चरित्र अच्छे ना हो, ठीक है, जो चरित्रवान ना हो, उसी को बोलते हैं इल रेप्यूट, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट, जैसा कि आपको पता है कि वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन के सेशन आते हैं, तो आज का जो पहला ओ डब्ल्यू एस है वो है बीवरेज, ठीक है। बीवरेज मतलब होता है पेय पदार्थ, ठीक है, आपने पिया ही होगा, ठीक है, कोका कोला, पेप्सी, स्प्राइट, ये सब बहुत सारा आता है, लिम्का, ठीक है, मिरिंडा, तो आपने ये सब बीवरेज ट्राई किया होगा, ठीक है। क्या होता है बीवरेज? पानी के अलावा जो भी सॉफ्ट ड्रिंक होते हैं, ठीक है, any soft drink except water, उसको क्या बोलते हैं? बीवरेज, ठीक है, या वो अल्कोहलिक ड्रिंक हो या नॉन अल्कोहलिक ड्रिंक हो, सब बेवरेज में आते हैं, पानी के अलावा जो भी ड्रिंक आता है, ठीक है। आप अगर जलजीरा पी रहे हो तो वो भी आपका बेवरेज ही है, ठीक है, नींबू पानी पी रहे हो वो भी बेवरेज है, पानी के अलावा जो भी चीजें होती है सब बेवरेज कहलाती है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है बेबी। बेबी मतलब क्या होता है? झुंड, ठीक है, a group of boys, girls, bird, ETC, ठीक है। बेबी मतलब झुंड होता है। बहुत लोग इसको मिसकंफ्यूज कर जाते हैं कि बेबी सिर्फ गर्ल के लिए होगा, सो ग्रुप ऑफ गर्ल्स को ही बेबी बोलते हैं, तो आप यहाँ पे मिसअंडरस्टूड हो, क्योंकि बेबी मतलब सिर्फ झुंड होता है, ये एक पर्टिकुलर नहीं है कि गर्ल्स के लिए ही हो, ठीक है। आप झुंड बोल सकते हो, टोली बोल सकते हो, तो ये लड़कों के लिए भी हो सकता है, बर्ड्स के लिए भी हो सकता है, एनिमल्स के लिए भी हो सकता है, ठीक है। तो किसी भी झुंड को दर्शाने के लिए हम बेबी का यूज करते हैं, ठीक है। तो आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई होगी, कंफ्यूज नहीं होना कि बेबी सिर्फ गर्ल के लिए होता है, ठीक है, सबके लिए होता है। आप देख पा रहे होंगे इस फिगर से कि सबने झुंड बना रखा है, तो ये बेबी है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है बिब्लियोग्राफी, ठीक है। बिब्लियो का मतलब होता है बुक से रिलेटेड, ठीक है। ग्राफी, बिब्लियोग्राफी मतलब क्या होता है? ग्रंथ सूची, मतलब a list of books refer to in scholarly work, ठीक है। किसी भी स्कॉलरली वर्क में बहुत सारे बुक का जो रेफरेंस देते हैं, ठीक है, लिस्ट बना के, उसी को कहते हैं बिब्लियोग्राफी, ग्रंथ सूची। बहुत सारे बुक्स होंगे, ठीक है, उन्हीं का एक ग्रंथ बनता है, ठीक है, उनकी सूची बनाओ तो उसी को बोलते हैं ग्रंथ सूची, बिब्लियोग्राफी। लिस्ट होता है एक बुक का, बहुत सारे बुक्स जो रेफर आप करते हैं स्कॉलरली वर्क के लिए, जब आप बड़े बड़े बुक्स लिखोगे या कोई अपना ऑटोबायोग्राफी या फिर कुछ भी स्टोरी लिखते हो, नॉवेल लिखते हो, तो उसके लिए आप रेफरेंस में जो भी बहुत सारे बुक्स लेते हो ना, लिस्ट ऑफ बुक्स की इस बुक से हमें ये चीज़ लेनी, इस बुक से ये लेनी, उसकी जो लिस्ट बनाते हो उसी को बोलते हैं ग्रंथ सूची, कि मुझे इस ग्रंथ से निकालना है या इस बुक से आपको चीज़ें निकालनी है, टैकल करना है, ठीक है। तो यही होता है बिब्लियोग्राफी। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। अभी बताया बिब्लियो किसके लिए होता है, बुक के लिए। तो बिब्लियोमैनिया मतलब क्या है कि किताबों के लिए पागलपन, ठीक है, जिसके ऊपर किताबों के प्रति जुनून सवार हो, ठीक है, वही होता है बिब्लियोमैनिया, ठीक है। Preoccupation with the acquisition and possession of book, ठीक है, जिसके अंदर किताबों के लिए पूरा पागलपन हो कि मुझे ये भी किताब पढ़नी है, वो भी किताब पढ़नी है, ठीक है, किताबों के लिए जो बंदा पागल होता है उसी को बोलते हैं बिब्लियोमैनिया, ठीक है, जिसको है किताबों के लिए पागलपन। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है बिब्लियोफाइल, ठीक है, बिब्लियोफाइल है पुस्तक प्रेमी, ठीक है, वो मैनिया और प्रेमी अलग है। प्रेमी है कि one who is great lover of book, जिसे बुक रीड करना पसंद हो, ठीक है, उसको बोलते हैं बिब्लियोग्राफी। अब बिब्लियोमैनिया होता है जिसको बुक्स का पूरा जुनून हो, पढ़ो पढ़े या ना पढ़े, बुक्स पूरा कलेक्ट करके रख लेता है, ये भी चाहिए वो भी चाहिए, ये चाहिए बुक वो चाहिए, ठीक है। अब बिब्लियोफाइल होता है जो पुस्तक पढ़ता है, ठीक है, one who is great lover of book, जो पुस्तक को एक एक पुस्तक को अगर खरीद रहा है तो उसे पढ़ रहा है, ठीक है। तो दोनों में थोड़ा सा अंतर होता है बिब्लियोफाइल और बिब्लियोमैनिया में, ठीक है। उसके ऊपर जुनून होता है, ठीक है, वो पढ़े या ना पढ़े वो तो बिब्लियोमैनिया हो गया, लेकिन बिब्लियोफाइल होता है जो कि पुस्तक प्रेमी होता है, पुस्तक को पढ़ेगा, ठीक है, उसके अंदर जुनून है कि मुझे किताब पढ़नी है तो किताब पढ़ेगा, ठीक है। और मैनिया वाला को बस जुनून होता है, मैनिया बोल दो तो पागलपन होता है, होता है ना कि मुझे ये चाहिए वो चाहिए, पूरा पागलपन हो जाता है, वही है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। आई होप आपको चीज़ें क्लियर हो गई होंगी दोनों, बिब्लियोमैनिया और बिब्लियोफाइल में अंतर, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। जैसा कि आपको पता है कि हमारा नेक्स्ट ईडियम एंड फ्रेजेस के सेशन होते हैं, ठीक है। और आज का जो पहला ईडियम है वो है as high as a kite, और यही मैंने लास्ट क्लास में होमवर्क दिया था। इसका मतलब होता है नशे में धुत, ठीक है, इंटॉक्सिकेटेड विथ अल्कोहल, ठीक है, यही इसका मतलब होता है। ऐसा बंदा जो नशे में धुत हो तो उसको क्या लगेगा कि अरे मैं तो आसमान में उड़ रहा हूँ, मैं तो पतंग हूँ, ठीक है, मैं तो आसमान में उड़ गया हूँ, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है एज द क्राउ फ्लाइज, मतलब क्या है, नाक की सीध में सबसे छोटा रास्ता, द शॉर्टेस्ट रूट। अगर आपने कभी क्रो को फ्लाई करते हुए देखा होगा, अगर आपके घर पे आता होगा क्रो, ठीक है, ऐसा रहता है कुछ, ठीक है, मैं अच्छा तो नहीं बना पा रहा हूँ लेकिन एक कोशिश किया हूँ कि अगर क्रो को आप देखोगे तो वो टेढ़ा नहीं जाता कि इधर चले जाएं इधर चले जाए घूम के जाए, वो सीधा उड़ता है, ठीक है, और हमेशा शॉर्ट रूट चाहता है कि मुझे अगर यहाँ तक जाना है, इस पेड़ के ऊपर जब बैठना है तो ये ऐसे घूम के नहीं जाएगा कि आपके घर के पीछे से ऐसे घूम के आएंगे आराम से मस्त फिर टपरी लेते हुए और फिर पेड़ पे बैठेंगे, या फिर इधर से आएंगे और मस्त गली में चक्कर मारेंगे, ठीक है, सबको देखते आएंगे और फिर यहाँ आएंगे। वो ऐसा काम नहीं करता। वो क्या करता है, सबसे शॉर्ट रूट जो होता है सीधा सीधा जाएगा, पेड़ पे बैठना है तो सीधा उड़ेगा पेड़ पे बैठेगा, ठीक है।
मतलब क्या है, shortest route as the crow fly, मतलब क्रो कैसे फ्लाई किया, शॉर्ट रूट पे गया, घूम घूम के नहीं गया, तो इसलिए बोलते हैं नाक की सीध में, मतलब क्या नाक की सीध में आपकी होगी तो सबसे छोटा रास्ता, ठीक है, जो स्ट्रेट पाथ होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं, आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई होगी। तो नेक्स्ट है as thick as two short plank, ठीक है, मतलब क्या है, महामूर्ख, एक्सट्रीमली स्टूपिड। अगर आपको कोई कह रहा है कि मोटाई नाप क्या हो कि मुझे कोई भी चीज चाहिए, तो वो कौन सा मजबूत होगा, जब आप एक कोई लकड़ी लोगे जो कि बहुत मोटा होगा, ठीक है, लेकिन वहीं पे एक दूसरा बंदा कह रहा है क्या कि मैं इतना पतला एक और लकड़ी ले लेता हूँ, फिर एक इतना पतला और ले लेता हूँ, तो दोनों मेरे मजबूत हो जाएंगे, फिर दोनों को अलग अलग कर लेंगे, तो क्या है, मूर्खतापूर्ण है, ठीक है। अब मूर्ख वाली बात कह रहे हो, जब आपके पास अवेलेबल है, रेडली अवेलेबल है एक, तो आप क्या कर रहे हो, उसको छोटे छोटे टुकड़े में कर रहे हो, फिर उसकी थिकनेस नाप रहे हो, तो क्या हो, आप महामूर्ख हो, ठीक है। एक साथ जब ये नापा जा सकता है इसकी थिकनेस कि ऐसा है, तो इसको आप काट रहे हो छोटे छोटे टुकड़े में, ठीक है, दो प्लैंक बना रहे हो और फिर नाप रहे हो कि इसकी थिकनेस कितनी है, तो आप क्या हो, महामूर्ख हो। तो यही है as thick as two shorts plank, मतलब एक्सट्रीमली स्टूपिड, ठीक है। चलिए आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई होगी। इस पिक्चर को देख लो कि दो अलग अलग ब्लॉक है, प्लैंक है, ठीक है, फिर इसकी थिकनेस नाप रहा। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है आस्क फॉर ट्रबल, मतलब क्या है, अगर आप परेशानी को जाओ और कहो कि आ जाओ मेरे पास आ जाओ, मतलब क्या है कि आ बैल मुझे मार वाली सिचुएशन है, मुसीबत को मोल ले रहे हो फालतू का, ठीक है। जैसे कि आप रोड पे चल रहे हो, बगल में गली के कुत्ते बैठे हैं और आप उसको जाके लात मार रहे हो, तो क्या कर रहे हो आप, आ बैल मुझे मार वाली सिचुएशन कर रहे हो, आस्क फॉर ट्रबल। उससे आप ट्रबल पूछ रहे हो कि चलो आज बहुत कुछ करना है, कुछ तूफानी करना है, तो चलो आज बैल खड़ा है उसको जाके लाल कपड़ा दिखा रहे हैं, ठीक है, और कह रहे हो कि आ बैल मुझे मार, ठीक है। तो वही वाली सिचुएशन थी आस्क फॉर ट्रबल, ठीक है। और इससे समझ ना आया हो तो एक और एग्जांपल बनाता हूँ कि आप घर पे जाओ और अपनी बीबी के जो क्या होते हैं मायके वाले की आप तारीफ कर दो, अच्छी वाली तारीफ कर दो, समझ गए हो कौन सी तारीफ करनी है, फिर क्या होगा आपको ही पता है। तो ये भी सिचुएशन होता है आस्क फॉर ट्रबल, ठीक है। Act in a way that is likely to incur problems और डिफिकल्टीज, ठीक है। आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई होंगी। तो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट है एस्लीप एट द व्हील, मतलब क्या है, काम के प्रति चौकस नहीं रहना, ठीक है। आप सो जा रहे हो कब, जब व्हील मतलब आप ड्राइव कर रहे हो और सो जा रहे हो, ठीक है, ड्राइविंग सीट पे आप देख पा रहे हो उसको सो गया बंदा, मतलब क्या कि काम के प्रति ये चौकस नहीं है, not attentive to one's duty, ठीक है। जो अपनी ड्यूटी के प्रति अटेंटिव ना हो उसी को बोलते हैं स्लीप एट द व्हील, ठीक है। व्हील मतलब होता है काम करते रहना, अगर व्हील आप चला रहे हो तो क्या कर रहे हो, आप काम करते रहो, लेकिन वहीं पे सो जाओ तो क्या होगा, आप काम के प्रति चौकस नहीं, एक्सीडेंट भी हो सकता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं।
नेक्स्ट, जैसा कि आपको पता है, अगर हमारे क्लास से जुड़े होंगे तो आपको पता होगा ये पेंडोरा बॉक्स होता है जिसको हम बोलते हैं भानुमति का पिटारा, ठीक है, जिसको हम जब ओपन करते हैं, की लेते जाते हैं फिर ओपन करते हैं, देख पा रहे हो इसको कि ओपन कर रहा है, तो उसमें से क्या निकलता है। अगर आप रेगुलर होंगे तो आपको पता होगा, अगर आप नए हैं तो मैं बता दूं उसमें से निकलते हैं हंड्रेड गोल्डन रूल्स, किस चीज़ के, तो english grammar के। तो इसका यूज क्या होता है, तो इसका यूज हम करते हैं एरर detection और सेंटेंस इंप्रूवमेंट के क्वेश्चन को सही करने के लिए, ठीक है, ताकि हम इसकी हेल्प से पता कर ले कि एरर detection में कौन से पार्ट में सेंटेंस के एरर है, ठीक है, सेंटेंस इंप्रूवमेंट है, हम सेंटेंस को इंप्रूव कर पाए, ठीक है। तो एक साथ हम सौ रूल्स तो डिस्कस कर नहीं सकते क्योंकि क्लासेस लंबी हो जाएगी, आपको चीज़ें समझ नहीं आएगी। तो डेली हम अपने क्लास के साथ एक एक रूल डिस्कस करते हैं ताकि आप उस रूल को अच्छे से समझ पाओ, उस पर बेस्ड क्वेश्चन भी प्रैक्टिस कर पाओ, ताकि exam में जब जाओ तो आपके एरर detection और सेंटेंस इंप्रूवमेंट के क्वेश्चन भी सही हो जाए vocab के अलोंग, ठीक है। चलिए, तो आज का रूल कह रहा है कि gerund if preceded by a pronoun that pronoun must be in possessive. Simple भाषा में कि अगर कहीं पे जेरंड हो, ठीक है, कहीं पे जेरंड हो और जेरंड के बाद जो भी प्रोनाउन होगा वो कौन से केस में होगा, वो पोजेसिव केस में होगा, ठीक है। अगर जेरंड के पास आपको और कोई प्रोनाउन दिख रहा है, अगर कोई भी केस है तो उसको आप पोजेसिव केस में बनाना, ठीक है, तभी आपका सेंटेंस सही होगा, ठीक है। देखो जैसे कि he emphasized me going there, ठीक है, अब देख लो क्या है गोइंग, ठीक है, जेरंड के पहले प्रीसीड कर रहा है क्या, मी, तो ये क्या हो जाएगा, इसको प्रोनाउन में बनाना है, ठीक है, कौन से प्रोनाउन में, पोजेसिव प्रोनाउन, तो क्या है करेक्ट है इसका, he emphasize my going there, ठीक है। तो गोइंग आपको पता है जेरेंड है, आईएनजी लगा होता है जेरेंड में, ठीक है, आप जेरेंड को पहचान सकते हो जिसमें आईएनजी लगा होता है, ठीक है। तो जेरेंड के पहले प्रीसीड करे, ठीक है, ये जेरेंड है, इसके पहले जो है प्रोनाउन यूज हो रहा है तो वो हमेशा पोजेसिव केस में होगा, ठीक है। आपको ये चीज याद रखना है कि जहां पे भी आपको जेरेंड दिखे उससे पहले जो भी प्रोनाउन दिखे उसको आप पोजेसिव केस में कर रहे हैं, ठीक है। आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई होंगी। तो आगे बढ़ते हैं। तो जैसा कि आपको पता है कि प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, ठीक है। तो अभी हमारा क्वेश्चन आंसर का सेशन आ गया। तो आज हम बात करेंगे नाइन्थ दिसंबर के शिफ्ट टू की। फर्स्ट की कल मैंने बात कर ली थी, तो आज टू की करेंगे, ठीक है। तो आपको ईडीएम का मतलब बताना है, ठीक है, दस सेकेंड मिलेंगे। फेयर विदर फ्रेंड्स, ठीक है, दस सेकेंड से ज़्यादा ले लो आप टाइम, ठीक है। चार ऑप्शन है, a person who is friend with you every day, a person who is friends with you during the night, a person who is friend with you in difficult times, a person whose friendship cannot be relied on in times, ठीक है। तो चार ऑप्शन है, ठीक है। आई होप अभी तक आप लोगों ने आंसर कर दिया होगा। ये बहुत बार पूछा जा चुका है फियर विदर फ्रेंड, ठीक है। कभी आपको डायरेक्ट मीनिंग दे देता है, कभी उसको सेंटेंस में दे देता है, तो आपको चीजें याद रखनी पड़ेगी कि फेयर विदर फ्रेंड होता है मतलब ही यार होता है, ठीक है। तो आई होप अभी तक आप लोगों ने आंसर सही सही कर दिया हो, तो इसका सही आंसर होगा फोर्थ ऑप्शन, ठीक है, जो कि आपके टाइम्स पे नहीं डिपेंड करता कि आपका टाइम अच्छा है या बुरा है, वो अपना मतलब निकाल लेता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपको ईडियम बताना है, ठीक है, इसमें कौन सा कहाँ पे सही ईडियम किस सेंटेंस में यूज हुआ है, ठीक है। ये हो सकता है आपके लिए नया हो, ठीक है, तो मैं आपको 10 सेकेंड से ज्यादा दे रहा हूँ, पहले आप सेंटेंस देख लो फिर मैं टाइमर स्टार्ट करूंगा, ठीक है। तो चार सेंटेंस है, walking bare feet on grass gave him cold feet, ठीक है, Ranita was not selected for the job as she got cold feet, ठीक है, after too much cycling Arun got cold feet, one can swim easily with cold feet, ठीक है। 10 सेकेंड मिल रहा है। और आपके फीट कोल्ड कब हो जाते हैं, ठीक है, जब आप वेल प्रिपेयर्ड नहीं होते हो। आई होप आप सभी लोगों ने आंसर कर दिया। अगर आप वेल प्रिपेयर्ड नहीं होगे तो आपको क्या होगा, डर लगेगा, तो आपके फीट क्या हो जाएंगे, ठंडे पड़ जाएंगे, ठीक है। तो कब आप वेल प्रिपेयर्ड नहीं होगे, अगर चारों केस में देख लो तो आपको पता चलेगा कि जो सेकेंड सेंटेंस है, ठीक है, जब आप सिलेक्टेड नहीं हुए जॉब के लिए, क्यों? क्योंकि आप भयभीत थे, ठीक है, आप घबरा गए थे, जब सिलेक्टेड ही नहीं हुए तो आप घबरा गए, ठीक है, तो कोल्ड फिट हो गया। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपको वन वर्ड बताना है इस ग्रुप ऑफ वर्ड के लिए, ठीक है, something which is worth believing, ठीक है, चार ऑप्शन है, फटाफट आंसर करिएगा, बहुत ही ईजी है, बहुत बार आ चुका है ये। तो इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही से आंसर कर दिया होगा, नहीं किया होगा तो इसका जो राइट आंसर है वो है क्रेडिबल, ठीक है, जो आसानी से किसी पे विश्वास कर लेता है, ठीक है, उसी को बोलते हैं क्रेडिबल। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपको सिनोनिम्स बताना है डेमोलिश का, ये भी मैं प्रीवियस क्लास में करवा चुका हूँ, ठीक है। चार ऑप्शन है, फैब्रिकेट, रुइन, शेप, क्रिएट। चलिए फटाफट आंसर करिएगा। आई होप आप सभी लोगों ने सही से आंसर कर दिया होगा, ठीक है। तो डेमोलिश मतलब क्या होता है, नाश करना, ठीक है। तो इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे रुइन। रुइन मतलब क्या होता है, नाश करना, ठीक है। डेमोलिश, रुइन, ये सब होता है नाश करना। आप इसको बोल सकते हो रैवेज, क्या बोल सकते हो, रैवेज। और क्या बोल सकते हो, डिस्ट्रॉय भी बोल सकते हो, ठीक है। फैब्रिकेट मतलब क्या होता है, निर्माण करना, ठीक है। फैब्रिकेट, क्रिएट, शेप, ये सब देखो तो एक तरह से ये सारे सिनोनिम्स है। शेप मतलब आकार देना, बनाना, किसी भी चीज को जब बनाओगे, फैब्रिकेट करोगे तो क्या होगा, उसका कोई साइज होगा, शेप होगा, उसको आकार दोगे, ठीक हो, ठीक है। तो फैब्रिकेट के ही सिनोनिम्स हो जाएंगे शेप, क्रिएट। और आपको ये वर्ड नहीं भी पता होगा तो आप इसको एलिमिनेशन मेथड से कर सकते थे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपको सिनोनिम्स बताना है फ्रूगल का, ठीक है। चार ऑप्शन है, नेग्लिजेंट, इकोनॉमिकल, ऑनेस्ट, इम्प्रूडेंट, ठीक है। ये मैंने करवा रखा है प्रीवियस क्लास में, तो आपके लिए बहुत आसान हो गया होगा। 10 सेकंड बहुत ज़्यादा था आपके लिए, 2 से 3 सेकंड लगने चाहिए थे, और आप सभी लोगों ने सही से आंसर कर दिया होगा, ठीक है, आई होप। तो फ्रूगल का जो सही सिनोनिम्स है वो क्या है, इकोनॉमिकल, ठीक है। फ्रूगल कौन होता है, किफायती, इकोनॉमिकल, ठीक है। आप इसको थ्रिफ्टी भी बोलते हो, ठीक है, ये सब मैं बता चुका हूँ, ठीक है। और एक और मैंने बताया था इनएक्सपेंसिव भी बोल सकते हो। और बात करें नेग्लिजेंट मतलब क्या होता है, लापरवाह, ठीक है। इसको मैंने क्या बताया था, रेकलेस, ठीक है, रेकलेस। और क्या बताया था, केयरलेस, ठीक है, केयर फ्री, केयर फ्री जो केयर ही नहीं करे, लापरवाह होगा। और एक और बताया था सुपाइन, याद होगा अगर आपको तो मैंने ये भी बताया था। ऑनेस्ट मतलब क्या होता है, ईमानदार, ठीक है, जो सिंसियर हो, लोयल हो, ठीक है, अपराइट हो, तो ये सब होंगे ऑनेस्ट का। इम्प्रूडेंट मतलब क्या होता है, इम्प्रूडेंट का मतलब दो मीनिंग होता है, ठीक है, अगर आपको पता हो तो दो होता है, एक होता है दिलेर और एक होता है बेशर्म, ठीक है, एक होता है बेशर्म, ठीक है, बेशर्म भी होता है, तो बेशर्म के लिए आप बोल सकते हो सेमलेस, और एक होता है दिलेर, तो दो मतलब होते हैं इम्प्रूड, ठीक है, इम्प्रूडेंट का, ठीक है। तो दिलेर के लिए आप बोल सकते हो परकी, और क्या बोल सकते हो आप, ब्रेव बोल सकते हो, दिलेर है मतलब क्या है, ब्रेव है, और ब्रेव है तो आप एक और वर्ड में बता दूं, स्पंकी, ठीक है, आई होप आप लोगों ने सुना होगा। और एक और वर्ड होता है, इस पे टीवी सीरीज मूवीज भी बना है, ठीक है, इसको बोलते हैं डेयर डेविल, ठीक है, डेयर डेविल बोलते हैं। चलिए आपको क्लियर हो गई चीजें, तो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट आपको सिनोनिम्स बताना है, ठीक है, आज सिनोनिम्स सिनोनिम्स ही है, ठीक है। क्लैमिटी का चार ऑप्शन है, डिग्रेडेशन, स्ट्रेस, डैमेज, कैटास्ट्रोफी। चलिए फटाफट आंसर करिएगा, दस सेकंड बहुत ज्यादा था आपके लिए इस क्वेश्चन के लिए, दो से चार सेकंड होने चाहिए थे, ठीक है। तो क्लैमिटी मतलब क्या होता है, आपदा या तबाही, तो इसका सही सिनोनिम्स क्या हो जाएगा, कैटास्ट्रोफी, ठीक है। आप कहोगे कि डैमेज क्यों नहीं होगा, ठीक है, कैटास्ट्रोफी और डैमेज में अंतर, अब बोलोगे कि क्या अंतर है, तो कैटा कैटास्ट्रोफी जो होती है वो क्या होती है, आपदा होती है, तबाही होती है, तो बहुत ही बड़े पैमाने पर होती है, ठीक है, पेरिल बोल सकते हो इसको। और डैमेज छोटा मोटा हार्म होता है, ठीक है, नुकसान बोलते हो इसको आप, ठीक है, हार्म बोल सकते हो, और क्या बोल सकते हो, ठीक है, हार्म और वेस्टर भी बोल सकते हो, वेस्ट हो जाना, ठीक है, डैमेज होना। स्ट्रेस आपको पता है, स्ट्रेस मतलब मैंने बता रखा है तनाव, टेंशन बोल सकते हो आप इसको, तनाव होगा तो क्या वो होगा, टेंशन होगा, तभी तनाव होगा, ठीक है। और आपको मैंने और भी बताया था टेंशन और एग्जर्शन भी बताया था, आपको याद हो तो, ठीक है, ये सब मैं करवा रखा हूँ। डिग्रेडेशन मतलब क्या होता है, पतन, किसी भी चीज का पतन हो जाना, मतलब कि कमी हो जाना उसमें, ठीक है, फॉल बोल सकते हो, ठीक है, और क्या बोल सकते हो, फॉल के अलावा भी आप क्या बोल सकते हो, डिबेकल बोल सकते हो, डिबेकल, ठीक है, और डाउन टर्न या डाउनफॉल भी बोल सकते हो, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं।
नेक्स्ट आपको एंटोनिम्स बताना है, आखिरकार एंटोनिम्स आ गया अबंडेंट का, ठीक है। ये भी बहुत ईजी है, दस सेकंड मिलेंगे। आप प्लेंटी, प्लेंटीफुल, मिनिमल, फर्टाइल, ठीक है। आप देख पा रहे होगे इसमें तो आप आराम से एलिमिनेशन से भी कर पा रहे होगे, ठीक है। आपको कहीं पे सिनोनिम्स भी देख रहे होंगे और यहाँ पे एंटोनिम्स पूछा है, ठीक है। तो अबंडेंट मतलब क्या होता है, प्रचुर, ठीक है। आपको बता चुका लस, प्लेंटीफुल, ए प्लेंटी, ये सब क्या है, इसके सिनोनिम्स है, ठीक है। ए प्लेंटी, और ए प्लेंटी मतलब क्या होता है, कसरत करना भी होता है, कसरत से भी होता है, ठीक है। तो ए प्लेंटी मतलब प्रचुर, प्लेंटीफुल, एबंडेंट। तो इसका जो सही एंटोनिम्स है वो क्या है, मिनिमल। मिनिमल मतलब क्या होता है, क्या होता है, बहुत कम, कम से कम। मिनिमल मतलब कम से कम, ठीक है। लिटिल बोल सकते हो आप इसको, लिटिल, लेस्ट, लीस्ट, मिनिमम, ये सब क्या हो जाएंगे, लीस्ट, मिनिमम, ये सब क्या है, इसके सिनोनिम्स है। फर्टाइल मतलब उपजाऊ होता है, तो इसको आप बोल सकते हो प्रोडक्टिव, प्रोडक्टिव, फ्रूटफुल, ठीक है, फ्रूटफुल, ये सब क्या है, इसके सिनोनिम्स है, ठीक है। चलिए आपको होमवर्क बताना है इस ईडियम का मतलब एट ए लॉस, ठीक है। देख पा रहे होंगे आपके लिए मैंने इमेज भी दे दिया, तो आपको कब से कब तक बताना है, फाइव थर्टी पी एम से लेके टेन पी एम सेम डे, ठीक है। तभी मैं आपका कमेंट जैसे आज मैंने इंक्लूड किया वैसे कर पाऊंगा, ठीक है, नहीं तो मैं नहीं कर पाऊंगा। चलिए नेक्स्ट करते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। आपको आज का क्लास कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएं। अगर अच्छी लगी हो वीडियो तो लाइक कर दे, अ, दोस्तों में शेयर कर दे और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ठीक है। जैसा कि मैं कहता हूं कि हमारी क्लास पच्चीस से तीस मिनट की होती है, तो अभी आप क्लास अपनी घड़ी में देख पा रहे हो तो हार्डली अट्ठाईस से उनतीस मिनट हुए होंगे और हमारी क्लास एंड हो चुकी है, ठीक है। तो उन सभी के लिए क्लास बेनिफिशियल है जो vocab सीखना चाहते हैं एकदम बेसिक लेवल से और english के ग्रामर साथ में सीख लेंगे, ठीक है, और प्रैक्टिस भी करना चाहते हैं क्वेश्चन कम समय में, तो आप उन्हें जरूर से जरूर क्लास शेयर कीजिए, ठीक है। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, कुछ नया लाने की कोशिश करूंगा, ठीक है। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, टेक केयर।